हेलो फ्रेंड्स मैं सक्तेम सक्ती आप सबका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूँ जासा कि आपने थमनेल पे देखा निव फोन फ्रॉम यूट्यूब मनी इस सेल में मैंने भी एक नए स्मार्टफोन पर्चेज कर लिए है जो की सैमसंग का स्मार्टफोन है और इसको मैंने सैमसंग के ऑफिसियल साइट से पर्चेज किया है और प्रोड़क्ट भी मेरे पास यहाँ पर डिलेवर हो चुका है और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आगउन को प्रेस कर लिए ताकि आने वली हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिला सबसे पहले तो चलिए आज किस वीडियो को शुरू करते हैं कुछी सतरीकी के है इसकी पैकेजिंग सबसे पहले इसके प्लास्टिक पे हम लोग ब्लेड चलाते हैं और इसके अंदर के बॉक्ष को बाहर निकालते हैं आप देख सकते हैं एक और box की इसके अंदर दिया गया है और वो भी Samsung की तरफ से है क्योंकि Samsung shop का इसके इस पर sticker लगा हुए Samsung shop से हमने order किया था अच्छी तरीके से देख लेते हैं सायद कहीं cutting वगरा तो नहीं है क्योंकि काफी fraud भी होते हैं तो चलिए इस box को अब हम लोग फाड़ते हैं और यहां पर हम लोग cut लगा दी हैं और जब तक हम box को cut कर रहे हैं आप तब तक वीडियो को like कर दीजिए उपर में कुछ paperwork वगरा दिख रहे हैं जो कि मुझे लगता है कि billing वगरा है सायद इस पर amount वगरा लिखा होगा सो आप यहां पर देख सकते हैं हाँ यहां पर billing ही लिखा हुआ है और आप यहां पर clearly देख सकते हैं इसका price आगे price बताऊंगा इसका main price सो आप देख सकते हैं पर काफी अच्छी तरीके से packaging की गई है box की और अच्छी तरीके से इसको पैक किया गया है ताकि लाने में food तूट ना जाए सो चलिए इस box को बाहर निकाल लेते हैं इसके उपर आप देख सकते हैं आप लिखा हुआ है S20 FE 5G जो की Samsung की तरफ से आता है इसके इसकी sale देख लेते हैं कि seal break है या फिर नहीं सो seal अच्छी तरीके से pack है चलिए अब इसको cut लगाते है and cut लगाने के बाद box को open करके अपना main product देखते हैं इसके अंदर so box को हमने open कर दिया है and यहाँ पर आप देख सकते है phone and phone को हम सबसे पहले हैं पर side में कर देते हैं and देखते है box के अंदर हमें क्या मिलता है so box के अंदर एक 15 watt का adapter मिलता है हाला कि यह phone 25 watt fast charging को support करता है लेकिन 15 watt का adapter मिलता है एक type A to type C cable भी यहाँ पर देखने को मिल जाता है and एक SIM ejector tool भी यहाँ पर दिया गया है so सब कुछ को side में कर देते हैं and अपने देखते हैं अपने main product को so back में है पर 12 plus 12 plus 8 megapixel के camera दिया गया है उपर में sim tray नीचे type C port दिया गया है speaker grill front में 32 megapixel का selfie है चलिए इसके wrapper को हम लोग यहाँ पर हटाते हैं and sticker को भी हटा देते हैं and back में आप देख सकते हैं back में यहाँ पर plastic build मिलता है high quality plastic back में high quality plastic देखने को मिलता है and side में बात करें तो side में आप में metal की framing देखने को मिलती है जो कि phone को काफी premium look देती है अब चलिए इस phone को हम लोग unlock करते हैं and सब कुछ setup करने के बाद आप से मिलते हैं so देख सकते हैं यहाँ पर welcome लिख कर आगया है चलिए सब कुछ setup कर लेते हैं उसके बाद आप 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 और के 30 aps बनती है and front front में 1080p तक ही video को support करती है इस sale के दौरान मैंने सोचा कि यहाँ पर मुझे अच्छी deal मिल सकती है and मैं अपने video के quality को थोड़ा पहले से improve कर पाऊंगा so इस वज़द से मैंने एक नय smartphone purchase कर लिया यह smartphone March 2021 में launch हुआ था यानि कि इसको launch हुए कुल 18 महीने हो चुके हैं so आप लोग पूछेंगे कि इतना पूराना launched smartphone मैंने क्यों purchase किया so इसको purchase करने के कोई regions हैं जैसे कि इस smartphone में कुछ ऐसे features हैं जो कि इस price range में किसी भी smartphone में देखने को नहीं मिलते हैं and खास करके मेरे लिए और मेरे जैसे लोगों के लिए इनको videos बगिरा बनाना रहता है उनके लिए यह phone काफी ज़्यादा useful है तो सबसे पहली बात कि इसके अंदर front और back दोनों ही camera में 4K 60fps तक के video को suit करने का option मिलता है and इसके video में stabilization mode भी मिलता है तो video काफे stable suit होगी इसमें अगला reason है speaker और इसका display की quality and मैं content बनाता भी हूँ और साथी social media पे बहुत सारा content देखता भी हूँ तो इस वज़े से मुझे एक अच्छी display और अच्छा speaker चाहिए था and samsung की display की तो कोई competition नहीं नहीं है because iphone भी अपने phones में खुद samsung की display को use करता है अगला reason है samsung knock security and ये apple के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा secure माना जाता है जो की personally मेरे लिए काफी ज़्यादा important है अगला reason है ip68 dust and water resistant इसके अंदर ip68 की waterproofing देखने को मिलती है and ये smartphone 2 meter diff तक 30 minutes तक water को जेल सकता है so ये सरे कुछ regions है जिसकी वज़े से मैंने 18 महीने पुराने launch smartphone को purchase किया अब बात करें इसकी pricing की तो इसकी pricing regular जो इसकी pricing रहती है वो 34,000-35,000 के आसपास रहती है बट अभी जो sale चल रहा है इस sale में इसकी price 29,999 याने की 30,000 है बट मैंने samsung.com से purchase किया तो samsung.com पे एक offer चल रहा था 3000 instant discount का HDFC के credit card पे तो HDFC का credit card मैंने अपलाई किया और instant मुझे 3000 का discount यहां पे देखने को मिल गया और क्योंकि मैंने इसको cash करो के through purchase किया था तो मुझे वहाँ पे 2.25% का यानि कि approximately 607 रुपे के और cashback मिल गया और यह smartphone मुझे पढ़ा सिर्फ 26,400 रुपे में आज की इस वीडियो में इतना ही I hope इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like कर दीजेगा और अगर आपका कोई भी सवाल है फिर सुजाओ तो आप हमें comment करना मुद भूलिएगा मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम